खबर एक, नवाब मलेक औन कंगना रानावत, कंगना के भीक में आजादी वाले बयान पर बोले नवाब मलेक सरकार करे गिरफतार ABP News, खबर 2, सोनिया गांधी से मिले सचन पाइलट, संगठन में पद मिलने की संभावना, जल्द मंत्र मंदल विस्तार, राजनीतिक नियोक्तिय, डैनिक भासकर, खबर 3, कॉंग्रस नेता राशिद अल्वी ने राम भक्तों को बताया राक्षस, बीजेपी बोली जनता सब स मजती है, News 18 इंडिया, खबर 4, MP में बैन हो सकती है सल्मान खुर्शीद की किताब, नरोत तम मिश्रा बोले आस्था को ठेस पहुंचाने का मौका नहीं छोडते आज तक, खबर 5, प्रिटायार जज से लखीमपुर कान की जाच करवाएगी योगी सरकार, सुप्रीम कोट मे आज सुनवाई हिंदुस्तान हिंदी, खबर 6, COVID-19, भारत में 24 घंटे में कोरोना के 12,516 केस, मौते फिर 500 के पार, लेकिन दो बड़ी खुश खबरियां भी, जाने, अमर उजाला, अमर उजाला, खबर 7, आज का कन्या राशिफल 12 नवंबर, उधार लेकर कोई काम न करें, जाने कैसा रहेगा दिन, आज तक, खबर 8, दिल्ली में बढ़ते पॉल्यूशन का नहीं देख रहा कोई सॉल्यूशन, कई इलाके बने रेजोन, इन दो इलाकों में बिगड़े हालात आज तक, खबर 9, निशा मुडर केस, रैसल निशा दहिया मुडर केस में मुख्या आर पी न्यूज, खबर 10, पैट्रोल, डीजल प्राइस, कच्चे तेल के दाम उचले, यहाँ पैट्रोल डीजल के दामों में आठ दिनों से कोई बदलाव नहीं, NDTV इंडिया, Automatically Generated